हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बिहार एसएससी की ओर से आने वाले दो नई भर्ती के बारे में बात करने वाले। पहला ग्रेजुएट लेवल की भर्ती, जिसमें कि सबसे अधिक पोस्ट आपका सचिवालय सहायक के रहने वाले हैं। वहीं दूसरा इंटर लेवल की भर्ती, जिसमें कि सबसे अधिक पोस्ट पंचायत सचिव के रहने वाले हैं। इन भर्ती का इंतजार लाखों कैंडिडेट कई सालों से कर रहे हैं, लेकिन अभी तक ये भर्ती नहीं दी गई है। लेकिन जिस प्रकार से इस बार सड़कों से लेकर विधानसभा तक सरकार पर भर्ती निकालने के लिए दबाव बनाए जा रहे हैं, तो उम्मीद है कि जल्द ही ये भर्ती निकाली जाएगी। ये दोनों भर्ती कब तक आ सकती है, इसके बारे में इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं। साथ ही इसके लिए एज लिमिट क्या रहने वाले हैं, कितने एग्जाम लिए जाएंगे, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एज की बात करें तो ग्रेजुएट लेवल पर जो भर्ती आने वाली है उसमें जनरल एवं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए एज मिनिमम इक्कीस साल रखा जाएगा, मैक्सिमम सैंतीस साल रखा जाएगा। बीसी ईबीसी के लिए एज मिनिमम इक्कीस साल रखा जाएगा, मैक्सिमम चालीस साल रखा जाएगा। वहीं एससी एवं एसटी कैटेगरी के लिए एज मिनिमम इक्कीस साल रखा जाएगा, वहीं मैक्सिमम बयालीस साल रखा जाएगा। वहीं अगर इंटर लेवल भर्ती की बात करें तो इंटर लेवल भर्ती के लिए एज लिमिट जनरल एवं ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए मिनिमम अट्ठारह साल, मैक्सिमम सैंतीस साल रखा जाएगा। बीसी ईबीसी के लिए एज लिमिट मिनिमम अट्ठारह साल, मैक्सिमम चालीस साल रखा जाएगा। वहीं एससी एवं एसटी कैटेगरी के लिए एज लिमिट मिनिमम अट्ठारह साल, मैक्सिमम बयालीस साल रखा जाएगा। वहीं अगर एग्जाम पैटर्न की बात करें तो दोनों भर्ती में ग्रेजुएट लेवल और इंटर लेवल दोनों भर्ती में दो एग्जाम लिए जाएंगे, पीटी और मेंस दो एग्जाम दोनों भर्ती में लिए जाएंगे। अब बात करते हैं ग्रेजुएट लेवल की भर्ती कब आएगी और कितने पदों पर आएगी, और इंटर लेवल की भर्ती कब आएगी और कितने पदों पर आएगी। तो इस साल यानी कि 2022 में दोनों भर्ती निकालने के लिए सरकार पर सड़कों से लेकर विधानसभा तक दबाव बनाए जा रहे हैं और 2022 में ये दोनों भर्ती आने का 99% चांस है। अगर बात करें सीजीएल भर्ती की, जो कि ग्रेजुएट लेवल की भर्ती है, यानी कि ग्रेजुएट पास कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें आपके पोस्ट टोटल बाईस सौ सैंतालीस रहने वाले, टोटल पोस्ट बाईस सौ सैंतालीस पदों पर यह भर्ती आएगी और इसमें सबसे अधिक पोस्ट सचिवालय सहायक के रहने वाले हैं। बाईस सौ सैंतालीस में से तेरह सौ साठ पोस्ट आपका सचिवालय सहायक के रहने वाले हैं। वहीं अगर इंटर लेवल भर्ती की बात करें तो यानी कि इंटर पास कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर इसके लिए टोटल पोस्ट की बात करें तो अभी तक बिहार एसएससी को टोटल बयालीस सौ उनचालीस पोस्ट मिला है, जिसमें कि पंद्रह सौ नब्बे पद आपके पंचायत सचिव के रहने वाले हैं। अभी और कई विभागों से पद मिलने वाले हैं। टोटल देखें तो लगभग पाँच हज़ार के आसपास पदों पर इंटर लेवल की भर्ती आने वाली है। टोटल पाँच हज़ार पदों के आसपास इंटर लेवल की भर्ती आने वाली है। अगर बात करें दोनों भर्ती कब तक आ सकती है तो ग्रेजुएट लेवल की भर्ती मार्च में आने की पूरी संभावना है, मार्च में भर्ती आने की पूरी संभावना है। अगर मार्च में नहीं आती है तो अप्रैल में निश्चित ही ये भर्ती आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, यानी कि अप्रैल तक निश्चित है कि ग्रेजुएट लेवल के बाईस सौ सैंतालीस पदों पर भर्ती आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। वहीं इंटर लेवल भर्ती की बात करें तो इंटर लेवल में लगभग पाँच हज़ार पदों पर भर्ती आप लोगों को मई तक देखने को मिलेगी। मई महीने तक आप लोगों को लगभग 5000 पदों पर इंटर लेवल की भर्ती देखने को मिलेगी। इन दोनों भर्ती निकालने के लिए सरकार पर चारों तरफ से दबाव बनाया जा रहा है, तो जल्द ही आप लोगों को ये दोनों भर्ती देखने को मिलेगी। तो बिहार एसएससी न्यू भर्ती के रिलेटेड जैसे ही और लेटेस्ट अपडेट आएगी आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।